We are bear market apps, Phoenix on our side, we riding dust.
Guys, this is your host Hitesh Malviya and I welcome you all to my YouTube channel. आज के वीडियो में बात करने वाले हैं different types of cryptocurrency और tokens के बारे में। सबसे पहले ये समझिए कि cryptocurrency क्या होता है, टोकन क्या होता है। अल्टीमेटली समझने के लिए जो लेयर वन Blockchain नेटवर्क्स है उनके ऊपर जो प्रोजेक्ट अपने कॉइन लॉन्च करते हैं उन कॉइन को tokens बोलते हैं, और जो Blockchain नेटवर्क है उनकी खुद की जो कॉइन्स होते हैं उनको cryptocurrency बोलते हैं। ये सिंपल सा एक यहाँ पे आपको समझना है, ठीक है। ये डिफरेंस होता है cryptocurrency में और tokens में। आज के वीडियो में top ten different type of cryptocurrency and tokens के बारे में बात करेंगे। इनको क्लासीफाई करके आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से टॉप टेन Classification होते हैं, उसके हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। एंड थोड़ा सा लंबा वीडियो हो सकता है, बीस पच्चीस मिनट तक बिल्कुल जा सकता है, तो थोड़ा सा पेशेंस रख के आप देखना एंड एंड तक जरूर देखना, क्योंकि थोड़ा बहुत भी मिस होगा तो काफ़ी कुछ इंसाइट आपसे मिस हो जाएगी। So make sure you watch this video till the end, also make sure you subscribe to my YouTube channel and also click on bell icon so you don't miss any future update. सबसे पहले बात करते हैं cryptocurrency को कैसे क्लासीफाई किया जा सकता है, राइट। तीन टाइप से Classification हो सकते हैं। पहला हो गया Governance बेस पे। तो Governance बेस पे सेंट्रलाइज cryptocurrency और डिसेंट्रलाइज cryptocurrency हो जाती है। तो डिसेंट्रलाइज cryptocurrency की बात करते हैं तो जो पी ओ डब्ल्यू वाली cryptocurrency है वो थोड़ी सी डिसेंट्रलाइज cryptocurrency में आती है। उसमें भी बिटकॉइन जो है sort of true decentralize cryptocurrency है, लाइट कॉइन भी डिसेंट्रलाइज cryptocurrency है, और प्राइवेसी Focused जो cryptocurrency है मोनेरो जी के, जिस पे माइनिंग होती है, proof of work consensus use होता है, उस पर डिसेंट्रलाइजेशन थोड़ा ज़्यादा होता है। And second Classification initial level पे हो गया, Governance लेवल पे, वो हो गया आपका सेंट्रलाइज cryptocurrency, जो लास्ट दो तीन सालों से जो मेनली टोकन लॉन्च हो रहे हैं अलग अलग प्रोटोकॉल्स पे, इथेरियम पे, सोलाना पे, बाइनेंस पे, तो वो काफ़ी ज़्यादा सेंट्रलाइज होते हैं। और अभी भी कॉइन मार्केट कैप पे टॉप हंड्रेड की लिस्ट में से आप देखोगे तो एटी परसेंट जो कॉइन्स है वो सेंट्रलाइज कॉइन ही हो गए आज के टाइम में, पीओएस पे काम करते हैं। और इसके अलावा एक और Classification हम कर सकते हैं Consensus के बेस्ड पे, राइट। पीओडब्ल्यू और पीओएस के बेस पे मेनली। पीओडब्ल्यू मतलब प्रूफ ऑफ वर्क, वो कॉइन जिनकी माइनिंग होती है, प्रूफ ऑफ स्टेक मतलब वो कॉइन जिनकी स्टेकिंग होती है। तो प्रूफ ऑफ वर्क वाले कॉइन्स इनिशियली काफ़ी ज़्यादा थे, बट जो पुराने कॉइन थे वो ऑलमोस्ट डेड हो गए, और अभी लाइट कॉइन, बिटकॉइन ये मेनली सर्वाइव किए हैं। इसके अलावा इथेरियम भी प्रूफ ऑफ वर्क पे था, बट वो भी प्रूफ ऑफ स्टेक पे शिफ्ट हो गया है। तो अभी मेन मेनली जो नए प्रोजेक्ट है या फिर इवन जो मेजर मार्केट शेयर है वो प्रूफ ऑफ स्टेक कॉइन्स का है, अपार्ट फ्रॉम बिटकॉइन जो एक P O W based cryptocurrency है, और वो आगे जाके भी P O W based cryptocurrency रहने वाली, कोई ऐसा प्लान नहीं कि आगे जाके पी ओ एस पे मूव होगी, और इम्पॉसिबल ऐसा होना ही नहीं है, क्योंकि they are against you know sort of P O S के अगेंस्ट है वो, और पी ओ एस से क्या सेंट्रलाइजेशन काफ़ी बढ़ जाता, तो इसलिए पी ओ डब्ल्यू सही थीम है बिटकॉइन के लिए। बिटकॉइन अपने आप को स्टोर ऑफ वैल्यू पोजीशन करता है, तो पी ओ डब्ल्यू में ही वो रहने वाला है।
ठीक है, तो ये initial two sort of classification यहाँ पे हो गया। पहला Governance Based पे हो गया, सेकंड आपका Consensus Based पे हो गया। तीसरा Application Based पे बात करते हैं। तो इस लिस्ट में हम Application Based जो Classification है उस पर हम फोकस करने वाले हैं। तो Application Based सबसे पहले बात करते हैं, यूज़ केस बेस्ड बात करते हैं। जो Blockchain के डिफरेंट यूज़ केस है, जो cryptocurrency के डिफरेंट यूज़ केस है, उसके हिसाब से कौन-कौन से different types of cryptocurrency और टोकन हो सकते हैं, उसके बारे में अगर बात करते हैं। सबसे पहला पेमेंट Focused है। Cryptocurrency बना किस लिए? पेमेंट के लिए बना है। बिटकॉइन एक cryptocurrency था, वो sort of payment cryptocurrency था, और बिटकॉइन का जो Blockchain नेटवर्क है वो पेमेंट Protocol था, डिसेंट्रलाइज पेमेंट Protocol था, peer to peer payment Protocol था, डिस्ट्रीब्यूटेड पेमेंट Protocol था, राइट। तो पेमेंट Focused cryptocurrency ही इनिशियली सबसे पहले उसका बनना स्टार्ट हुआ था। बिटकॉइन बना, फिर उसके बाद में जो भी अल्ट कॉइन्स बने थे वो भी पेमेंट Focused ही थे। तो Litecoin is another example of payment focused, XRP is another example of payment focused cryptocurrency, जो पेमेंट के लिए बना है। आपको एक जगह से दूसरे जगह अगर पेमेंट करना है, लो कॉस्ट ट्रांजेक्शन करना, उसके लिए बना है। तो बिटकॉइन उस नैरेटिव में थोड़ा फेल हो गया, तो अब बिटकॉइन का नैरेटिव स्टोर ऑफ वैल्यू बन रहा है। लाइटकॉइन का भी ट्रांजेक्शन स्पीड इतना फास्ट नहीं है और फीस थोड़ी सी ज़्यादा ही है as compare to traditional method, तो वो भी ज़्यादा सस्टेनेबल पेमेंट, अ, cryptocurrency नहीं है। XRP payment cryptocurrency का अच्छा एग्जाम्पल है। XRP में मेनली क्रॉस बॉर्डर रिमिटेंस का मेनली यूज़ केस है, एक कंट्री से दूसरे कंट्री पैसा भेजना है तो XRP के थ्रू अगर भेजते हैं, रिपल नेट यूज़ करके भेजते हैं, XRP इसमें नेटवर्क कॉइन यूज़ होता है, तो ट्रांजेक्शन फीस वगैरह XRP में पेड होती है, तो काफ़ी कम यहाँ पे फीस लगती है, ऑलमोस्ट तो फ्यू सेंट्स स्पेंड करने पड़ते हैं। वही अगर वो, अ, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट किसी और ट्रेडिशनल, अ, यू नो सर्विस से करते हैं, स्विफ्ट से करते हैं, वेस्टर्न यूनियन से करते हैं, तो फीस काफ़ी ज़्यादा लगती है, 5 से 10% मिडिल मैन फीस लगती है। तो दो पार्टी के बीच में पेमेंट का ट्रांजेक्शन होता है, तो बीच में जो इंटरमीडिएटरी इन्वॉल्वमेंट होता है, जो वो उस फीस जो चार्ज करता है उसको रिमूव करने के लिए यहाँ पे cryptocurrency का यूज़ केस है। XRP I guess payment focus cryptocurrency में सबसे ज़्यादा सस्टेनेबल है, सबसे ज़्यादा उसका यूज़ हो रहा है और एक अच्छा सॉल्यूशन है, अच्छी cryptocurrency उस पर्टिकुलर सेक्टर में। और सेकंड जो अपन बात करते हैं प्राइवेसी Focused cryptocurrency. तो प्राइवेसी Focused cryptocurrency की नीड, अ, बाद में पड़ी। इनिशियल तो बिटकॉइन cryptocurrency थी, उसके बाद फिर, अ, जब लोगों को पता चला पब्लिक Blockchain पे, अ, लोगों ने you know sort of exchange वगैरह जब आने स्टार्ट हो गए तो KYC वगैरह का सीन स्टार्ट हो गया इनिशियल लेवल पे, जिस प्राइवेसी खत्म होने लग गया। इनिशियली तो KYC नहीं थी, एक्सचेंज पे लोग यूज़ करते थे फिर भी KYC नहीं थी, तो प्राइवेसी Focused cryptocurrency का इतना ज़्यादा यूज़ नहीं था। बट जैसे ही KYC होने लगी तो लोग, लोगों का जो you know private data expose होने लगा, उनको वॉलेट क्रिएट करना है, एक्सचेंज पे KYC करनी है, AML लॉ फॉलो करना है, तो उसकी वजह से कई लोग जो थे वो sort of privacy focus cryptocurrency की ओर मूव होने लगे। और यहाँ पे भी बिटकॉइन का initial use case dark web पे था। डार्क वेब पे इलीगल एक्टिविटी में बिटकॉइन इनिशियली यूज़ होता था, सिल्क रोड वेबसाइट होती थी। तो सिल्क रोड जब, अ, शट डाउन हो गया, उसका फाउंडर जेल में चला गया, बिटकॉइन का भी यूज़ वहाँ से होना कम हो गया, उसका रेगुलेशन थोड़े बहुत आने स्टार्ट हो गए थे बिटकॉइन के अराउंड यूएस वगैरह में। तो मोनेरो, जी कैश इनका राइज हुआ। और इसमें क्या होता है कि सेंडर रिसीवर का कभी कोई पता नहीं लगता, कोई के वाई सी वगैरह कुछ होता नहीं है, ये भी नहीं पता चलता कि कितना ट्रांजेक्शन हुआ है, क्या अमाउंट भेजा है, किसको भेजा है, कुछ पता नहीं चलता, डेटा प्राइवेट रहता है। तो उसकी वजह से प्राइवेसी फोकस cryptocurrency का यूज़ डार्क वेब में काफ़ी ज़्यादा होता है। मोनेरो जो है डोमिनेट करता है प्राइवेसी फोकस cryptocurrency वाले सेक्टर में, और ये डार्क वेब में काफ़ी चलता है मोनेरो। जी कैश भी काफ़ी सही है, डैश भी काफ़ी सही है। जी कैश ने जीरो नॉलेज प्रूफ यूज़ किया है और जीरो नॉलेज प्रूफ का आगे जाके काफ़ी यूज़ होने वाला है, स्पेशली ब्लॉकचेन नेटवर्क उसको यूज़ करने वाले, इथीरियम के लेयर टू जे के रोलअप्स वगैरह पे बन रहे हैं, वो भी जीरो नॉलेज प्रूफ की टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं। जीरो नॉलेज प्रूफ पे लेयर वन ब्लॉकचेन नेटवर्क भी बना है, जैसे मीना Protocol एक एग्जाम्पल है। तो प्राइवेसी फोकस cryptocurrency भी काफ़ी मेजर थीम है और ये आगे जाके इसका राइज होने वाला है, क्योंकि अभी जो के वाई सी ए एम एल के अराउंड काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है। रेगुलेशन के बाद हर एक एक्सचेंज जो है के वाई सी को फॉलो करेगा और रेगुलेशन काफ़ी हेवी हो जाएगा। जो वॉलेट हम यूज़ करते हैं, जैसे मेटामास्क वगैरह यूज़ करते थे, तो उनमें भी आईपी ट्रैकिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। तो लोग प्राइवेसी की ओर भागेंगे, प्राइवेसी फोकस cryptocurrency का वापस राइज होगा। तीसरा जो Classification है वो स्टेबल कॉइन्स है। स्टेबल कॉइन्स दो टाइप के होते हैं, एक तो अल्गोरिथमिक स्टेबल कॉइन्स होते हैं और एक आपका नॉन अल्गोरिथमिक स्टेबल कॉइन या sort of hedged stable coin कह सकते हो। तो U S D C, U S D T और बी यू एस डी तीन एग्जाम्पल है। तो यू एस डी सी और यू एस डी टी और बी यू एस डी तीनों ही नॉन अल्गोरिथमिक स्टेबल कॉइन है। और ये, अ, इनका पैगिंग जो है, उनका पैगिंग उनकी ट्रेजरी के अगेंस्ट, ट्रेजरी में उनके यू एस डॉलर पड़ा है। और स्टेबल कॉइन की वैल्यू वन डॉलर रहती है जनरली, और वन डॉलर के नीचे गया तो डीपैग हो जाता है। एल्गोरिथमिक स्टेबल कॉइन एल्गोरिथम के हिसाब से होता है और उसमें भी डिपेंड करता है, परसेंटेज डॉलर का उनके पास रिजर्व है, कुछ परसेंटेज किसी और एसेट का रिजर्व है, तो उसके हिसाब से भी करते हैं। तो इसमें जो, अ, इनका पैगिंग जो होता है उनके रिजर्व के अगेंस्ट होता है, कॉलराइजेशन बोलते हैं उसको। जितना ज़्यादा रिजर्व उनके पास अच्छा रहता है, जितना ज़्यादा रिजर्व उनके पास लाइबिलिटी से ज़्यादा होता है, तो उसके हिसाब से वो पैगिंग सही स्टेबल रहती है। और जैसे लाइबिलिटी बढ़ जाती है और एसेट कम हो जाता है तो डीपैगिंग इवेंट स्टार्ट हो जाता है। जैसे रिसेंटली हमने देखा लूना के साथ देखा, और वो विड्रॉल के केस पे ज़्यादा, जब लोग एकदम से ज़्यादा विड्रॉ करते हैं स्टेबल कॉइन्स, तो उस केस पे ये चीज़ें हो जाती है। इसमें ट्रेडिंग के लिए कुछ नहीं है, it's not a trading instrument. इसमें वन डॉलर प्राइस रहती है तो ट्रेडिंग के लिए तो नहीं है, बट इससे very prominent type of crypto currency. Fourth अपन बात करते हैं Protocol Based cryptocurrency या नेटिव नेटवर्क कॉइन्स। तो नेटवर्क cryptocurrency या Protocol Based cryptocurrency shortly वो होते हैं जो Protocol को पावर करते हैं। Protocol अगर कोई बंदा यूज़ कर रहा है तो जब वो इसको यूज़ करना तो उसको वो cryptocurrency पे करनी होती है यूज़ करने के लिए एज ए फीस। जैसे इथेरियम आपको यूज़ करना है, इथेरियम में कोई भी ट्रांजेक्शन करना है तो आपको गैस फीस पे करनी पड़ती है। सोलाना पे आपको सोलाना में गैस फीस पे करनी पड़ती है। तो उस टाइप की जो Protocol Based cryptocurrency होती है उसमें यूटिलिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। लेयर वन मोस्टली अगर उनकी बात करते हैं, जैसे बाइनेंस चेन हो गया, इथेरियम हो गया, सोलाना हो गया, अवालांचे हो गया, इसके अलावा लेयर टू में भी जैसे ऑप्टिमिज्म नेटवर्क हो गया, आर्बिट्रम नेटवर्क हो गया, तो लेयर वन और लेयर टू नेटवर्क जो है उनकी जो cryptocurrency है उनको Protocol Based cryptocurrency बोल सकते हैं। इनकी यूटिलिटी वो होती है कि नेटवर्क को अगर आपको यूज़ करना है तो उसके लिए वो cryptocurrency में आपको फ़ी पे करनी पड़ेगी, तभी आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो जनरली अगर देखा जाए तो रेवेन्यू के हिसाब से देखते हैं कि रेवेन्यू कौन सा कौन सी cryptocurrency से ज़्यादा कोई प्रोजेक्ट कमा सकता है, तो Protocol Based cryptocurrency से कमा सकता है। तो Protocol जनरली रेवेन्यू ज़्यादा कमाते हैं क्योंकि वहाँ पे यूजर बेस भी उनका बड़ा होता है। Protocol पे लोग टोकन भी लॉन्च करते हैं, अलग अलग एप्लीकेशन भी लॉन्च करते हैं, इकोसिस्टम भी बनता है। तो Protocol Based cryptocurrency का फ्यूचर वैसे अच्छा होता है। Ethereum is one of the example, Solana भी एक एग्जाम्पल कह सकते हो, लास्ट ईयर काफ़ी राइज हुआ। तो आपको एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है तो Protocol Based cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट करना वैसे अच्छा आइडिया होता है, राइट। और ऐसा कोई Protocol जो अभी अर्ली स्टेज पे, जैसे नियर Protocol का एग्जांपल ले रहा हूँ, काफ़ी अर्ली स्टेज पे, अगर नियर Protocol पे आगे जाके अच्छा डेवलपमेंट होता है, इकोसिस्टम बड़ा होता है, काफ़ी प्रोजेक्ट वहाँ पे टोकन लॉन्च करते हैं, उसके नेटवर्क टोकन का राइज होता है, नेटवर्क टोकन की एक्टिविटी बढ़ती है, लोग उसको यूज़ करने के लिए पे करते हैं, राइट। इनका जो प्राइस है वो भी आगे जाके बढ़ सकता है। एग्जाम्पल बता रहा हूँ, it's not a trading recommendation, just example बता रहा हूँ, ऐसे एग्जाम्पल और भी हो सकते हैं। तो उसके हिसाब से एक काफ़ी अच्छा थीम होता है जनरली। अगर आपको इन्वेस्टमेंट के हिसाब से देखना है तो layer one blockchain network, layer two blockchain network में इन्वेस्टमेंट करना एक अच्छा लॉन्ग टर्म बैट हो सकता है। उस पर डिपेंड करता है आप कैसे ट्रैक कर रहे हो। अगर एक्टिविटी काफ़ी अच्छी है, नेटवर्क ग्रोथ काफ़ी सही है, तो आगे जाके अच्छा परफॉर्मेंस हो सकता है। अपन बात करते हैं DeFi Based cryptocurrency की। तो DeFi Based जनरली tokens ज़्यादा होता है क्योंकि Protocol पे लॉन्च होती है, जैसे इथीरियम पे डिफाई का इकोसिस्टम बना हुआ है, सोलाना पे बना हुआ है, ज़्यादातर लेयर वन नेटवर्क्स पे ये लोग डिफाई का इकोसिस्टम बनता है, वहाँ पे ही प्रोजेक्ट लॉन्च होते हैं। डिफाई स्पेसिफिक चेन अभी बनना स्टार्ट होगी कॉस्मोस वगैरह पे, तो वो cryptocurrency के अंदर आ जाएगी। जैसे डिफाई का चेन जैसे डी वाई डी एक्स अभी है वो बन रहा है, सेई जो है लेयर वन ब्लॉकचेन नेटवर्क है बट डिफाई स्पेसिफिक है, तो ये एक नया राइज हो रहा है डिफाई टू पॉइंट ओ के अंदर ये थीम इमर्ज हो रही है, उस पर डिफाई स्पेसिफिक जो चेन है वो बन रही है। बट डिफाई के अंदर क्या होता है कि इसका टोकन जो है उसकी यूटिलिटी ये होती है, जैसे आवे देखो, सिंथेटिक्स देखो, कंपाउंड देखो, ये एग्जांपल बता रहा हूँ। तो उसमें डिफाई को यूज़ करने के लिए, डिफाई के Protocol को यूज़ करने के लिए भी आपको कुछ फीस जो है वो पे करनी पड़ती है। डिफाई Protocol जो भी रेवेन्यू जनरेट करते हैं तो रेवेन्यू का कुछ पार्ट वो उनके साथ शेयर करते हैं जिन्होंने उनका जो कॉइन है वो स्टेक किया हुआ है, राइट। जैसे आवे आपने स्टेक किया तो आवे जब आप स्टेक करते हो तो आपको कुछ एपीआर मिलता है, तो एपीआर कहाँ से आता है? वो रेवेन्यू शेयर से आता है। वैसे यूनिस्वैप अगर आपने स्टेक किया तो यूनिस्वैप पे भी जो भी पॉइंट टू परसेंट के आसपास पर ट्रेड के हिसाब से वो उस पर आपको रिवॉर्ड मिलता है। तो इस टाइप से यहाँ पे मैकेनिज्म होता है, डिपेंड करता है, यूटिलिटी डिपेंड करती है, बट जो मेजर यूटिलिटी होती है, कॉमन यूटिलिटी होती है, वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो इस टाइप से यूटिलिटी काम करती है। और DeFi Based प्रोटोकॉल्स भी काफ़ी सही है। डिफाई Protocol में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको डिफाई का अंडरस्टैंडिंग होना ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए डिफाई Protocol कैसे काम करता है, उसकी क्या यूटिलिटी है, क्या उसकी कैलकुलेशन है। यहाँ पे कैलकुलेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, मैथमेटिक्स इन्वॉल्व होती है, वो आपको पता होना चाहिए।
You know उसमें आपको पता होना चाहिए क्या लेंडिंग बोरिंग रेट है, किस टाइप से काम करता है, कहाँ से पैसा आ रहा है, कहाँ से किसको पैसा, कितना परसेंटेज किस टाइप से वो दे रहे हैं, उनके पास उतने एसेट है कि नहीं, लाइबिलिटीज़ कितनी है, सब कुछ पता होना चाहिए। उस केस पे आपका इन्वेस्टमेंट थेसिस यहाँ पे क्लियर होता है। आप ऐसे ही ब्लाइंड इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते DeFi Based प्रोटोकॉल्स पे, आपको एक अंडरस्टैंडिंग होनी ज़रूरी है, स्पेशली उनके बैलेंस शीट वगैरह की, किस टाइप से प्रोटोकॉल काम करता है उसकी, उसके आर्किटेक्चर की, तब ज़्यादा आप सही तरीके से यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अभी अपन बात करते हैं Gaming Based tokens की या Gaming Based cryptocurrency की। मेनली यहाँ पे भी tokens होते हैं, Gaming Based इकोसिस्टम भी लेयर वन ब्लॉकचेन नेटवर्क और लेयर टू ब्लॉकचेन नेटवर्क भी बना है। तो उसके एग्जांपल एक्सी इन्फिनिटी हो गया, जेड रन का जेड टोकन हो गया, इलूवियम का I L V हो गया जो बाइनेंस पे ट्रेड करता है। तो यहाँ पे प्लेयर जब गेम खेलता है तो उसको जो टोकन मिलते हैं वो टोकन जो होते हैं गेमिंग टोकन होते हैं। और कई सारे गेम के अंदर दो टाइप के टोकन होते हैं। एक जो टोकन होता है वो मार्केट प्लेस पर उनके एन एफ टी बाई करने के लिए यूज़ होता है, जैसे एक्सी में एक्सेस जो है वो मार्केट प्लेस से अगर आपको एक्सी बाई करना है तो उसके लिए यूज़ होता है, ब्रीडिंग के लिए यूज़ होता है। और रिवॉर्ड टोकन का एस एल पी था। तो अगर जिस गेम के अंदर रिवॉर्ड टोकन है तो वो तो एक सॉर्ट ऑफ डंप वाला टोकन हो जाता है, लोग उसको रिवॉर्ड अर्न करने के बाद डंप ही करते हैं। तो ये जो मैकेनिज्म है थोड़ा फेल हो चुका है। तो गेमिंग टोकन किस टाइप से आगे जाके फ्यूचर में डिजाइन हो गए वो बाद में पता चलेगा, बट अभी थोड़ा सा उस पर काम चल रहा है क्योंकि रिवॉर्ड टोकन तो एज ए कॉन्सेप्ट फेल हो चुका है। बट आगे जाके एक टोकन होगा, मल्टीपल टोकन हो गए गेमिंग वाले प्रोजेक्ट के अंदर, वो देखा जाएगा। बट स्पेशली एक टोकन जो उनका मेन होता है वो तो होता ही है कि मार्केट प्लेस से अगर आपको बाई करना है उनके एसेट वगैरह तो वो टोकन से बाई कर सकते हो। वन ऑफ द यूटिलिटी वो हो गई। और सेकंड ब्रीडिंग वगैरह अगर है तो वो एक यूटिलिटी हो गई। बाकी एक्सपांड हो सकती है यूटिलिटी क्योंकि काफ़ी नया सेक्टर है, इमर्जिंग फेस है प्ले टू अर्न गेम्स का। तो फ्यूचर में देखते हैं किस टाइप से उनकी टोकन इकोनॉमिक्स जो इंप्रूव होती है, किस टाइप से और नई चीज़ें हमको देखने को मिलती है। सेवन्थ टाइप ऑफ cryptocurrency की बात करते हैं तो वो है exchange focus cryptocurrency. Exchange focus cryptocurrency या Exchange Focused tokens भी बोल सकते हो। उसका सबसे बड़ा एग्जांपल बाइनेंस हो गया, बी एन बी। बट बाइनेंस पे दोनों चीज़ें, बाइनेंस का स्मार्ट चेन भी है और बाइनेंस का एक्सचेंज भी है, बी एन बी उसमें भी यूज़ होता है। उस पर एक्सचेंज की जो सर्विस है, प्रोडक्ट है, उसमें उस cryptocurrency का मेनली यूज़ होता है वहाँ पे उनको बाई करने के लिए। तो बाइनेंस ऐसी कई सारी डिफरेंट सर्विस प्रोडक्ट्स ऑफर करता है। लॉन्च पैड वगैरह पे आपको स्टेक करना पड़ता है बाइनेंस, तब आप पार्टिसिपेट कर पाते हो, काफ़ी चीज़ें होती है। तो उसमें उसका मेन यूटिलिटी होता है। वैसा ही एग्जांपल कुकॉइन का है, उसका जो cryptocurrency, उसका जो टोकन है वो के सी एस है, ठीक है। तो Exchange Focused cryptocurrency भी अच्छी है। बाइनेंस में तो बी एन बी अगर बाई करके होल्ड करते हो तो ठीक है, उसमें तो कोई प्रॉब्लम मेरे को लगती नहीं है। बट सारे Exchange Focused cryptocurrency अच्छे नहीं होते, ये आपको बता रहा हूँ। स्पेशली एफ टी टी का अगर आप देखोगे तो एफ टी टी किस लिए क्रिएट हुआ था, खाली यू नो उनके बैलेंस शीट को इन्फ्लेट करने के लिए उन्होंने क्रिएट किया था। बैलेंस शीट पे बताने के लिए हमारे पास इतना एसेट है, बट वो एसेट जो था वो इलिक्विड टोकन के अंदर था, एफ टी टी के अंदर था। तो not all exchange based cryptocurrency और exchange based tokens are good, but only couple of them are good enough. B N B जो है वो बाइनेंस का Exchange Focused cryptocurrency है, वो सॉर्ट ऑफ अच्छा है और उस पर पोटेंशियल अच्छा हो भी सकता है फ्यूचर में, बट इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना आपका कॉल है, this is not a financial advice. अब बात करते हैं eighth type of cryptocurrency जिसका मेन थीम है metaverse metaverse focus crypto currency और उसके अंदर मेटावर्स एनएफटी दोनों ही आ गए। उसका मेन यूज़ होता है कि मेटावर्स के अंदर जो भी एक्टिविटी आप कर रहे हो, जो भी ट्रांजेक्शन कर रहे हो तो उस ट्रांजेक्शन में वो cryptocurrency या टोकन यूज़ होता है। यहाँ पे मेनली tokens होते हैं, वो टोकन यूज़ होते हैं। और उसमें ऐसा है कि यहाँ पे मार्केट प्लेस पे यूज़ होते हैं और आप कुछ एक्टिविटी कर रहे हो, इकोनॉमी में पार्टिसिपेट कर रहे हो मेटावर्स की, उसके अंदर यूज़ होते हैं। तो यूटिलिटी यहाँ पे भी एक्सपांड हो सकती है फ्यूचर में, बट अभी कुछ लिमिटेड यूटिलिटी है। जैसे डिसेंट्रल लैंड के अंदर अगर माना की बात करते हैं तो माना से आप लैंड बाई कर सकते हो, माना से आप एसेट बाई कर सकते हो, माना से आप you know sort of कुछ कॉन्सर्ट वगैरह में अगर कुछ फीस पे करनी है तो उससे कर सकते हो। तो इकोनॉमी के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हो अल्टीमेटली। तो इसके एग्जांपल माना हो गया, सैंड हो गया, ऐप कॉइन हो गया, ये तीन इसके एग्जांपल है Metaverse Focused cryptocurrency और tokens के। और nine type of cryptocurrency की बात करते हैं तो डेरिवेटिव बेस्ड tokens आ गए, डेरिवेटिव्स के अंदर फ्यूचर ऑप्शंस दोनों आ गए। डिसेंट्रलाइज फ्यूचर प्लेटफॉर्म्स या डिसेंट्रलाइज ऑप्शंस प्लेटफॉर्म की जो cryptocurrency या tokens होते हैं उनको डेरिवेटिव बेस्ड tokens बोलते हैं। D Y D X, G M X, G N S, ये तीन एग्जाम्पल। और यहाँ पे इनकी इनिशियली यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर सेक्टर है वो राइज भी हो रहा है लास्ट तीन चार महीने से। डी वाई डी एक्स पहले राइज हुआ, फिर जी एम एक्स राइज हुआ, अभी जी एन एस राइज हो रहा है। और यहाँ पे भी वैसा है कि आप स्टेक कर रहे हो ये टोकन तो आपको कुछ जो भी वो रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं तो वो शेयर करते स्प्लिट होता है और यूज़र को भी मिलता है अगर आप स्टेक कर रहे हो तो, तो वो उसका फ़ायदा होता है। तो लोग स्टेक करते हैं और उसके हिसाब से उनको कुछ एडिशनल टोकन मिल जाते हैं। तो डेरिवेटिव वाली जो टोकन क्लास है वो भी आगे जाके काफ़ी राइज हो सकती है, काफ़ी मेजर थीम इमर्ज हो जाएगी नेक्स्ट बुल मार्केट तक। इसलिए ये जो तीन कॉइन है या फिर और भी इसके जो कॉइन है उस पर आप रिसर्च कर सकते हो। आपको जहाँ पे इंटरेस्ट लगे वहाँ पे उसके हिसाब से अगर आपको लगता है तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और ये it's up to you, like it's your call अगर आपको करना है तो। और टेंथ cryptocurrency की बात करते हैं तो वो आई थिंक सबको ही पता है, MemeCoins, और काफ़ी high retail interest last year आया था, लोग काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया था मीम कॉइन्स के अंदर। डॉज कॉइन के बाद शिबा कॉइन का राइज हुआ था, फिर तो एक काफ़ी बड़ी क्लास ही बन गई। रोज़ ही पचास साठ मीम कॉइन लॉन्च होते थे लास्ट ईयर, अभी भी होते हैं दस बारह रोज़ ही होते हैं। लॉन्च करना भी ईजी है, लोगों को बेवकूफ़ बनाना भी ईजी है, लोगों को उसमें इनरोल करना भी ईजी है। काफ़ी कुछ होता है मीम कॉइन्स के अंदर। एफिलाइट एफिलाइट स्कीम होती है, एम एल एम स्कीम होती है, अलग तरीके से प्रमोट किया जाता है, रिटेल काफ़ी हैवी इन्वॉल्व इसमें होता है। तो मीम कॉइन के एग्जांपल डॉज कॉइन, शिबा कॉइन की इनकी कोई यूटिलिटी नहीं होती, कम्युनिटी प्रमोट करती है और कई बार कम्युनिटी डिसाइड करती है क्या डायरेक्शन लेना है। तो शिबा कॉइन के केस में थोड़ा सा अच्छा हुआ है कि शिबा कॉइन के केस में कुछ तो डेवलपमेंट किया है कम्युनिटी ने मिलके, you know sort of founder भी थोड़ा पॉजिटिव है, तो मेटावर्स बनाया है, एन एफ टी भी लॉन्च किए थे, एक्सचेंज भी लॉन्च किया, डेक्स वगैरह भी लॉन्च किया, तो ये सब हो रहा है उसमें। डॉज में भी कम्युनिटी ने अभी मिलके डॉज चेन लॉन्च किया है, कुछ और इकोसिस्टम लोग बना रहे हैं। तो कम्युनिटी डिसाइड करती है किस टाइप से उस प्रोजेक्ट की डायरेक्शन होगी। तो meme coin is all about community और कम्युनिटी के हिसाब से है। और उसमें एक थोड़ा वैसा है कि प्राइस भी काफ़ी कम होती है मीम कॉइन्स की, सप्लाई काफ़ी ज़्यादा होती है। सोचते हैं कि यार कम इन्वेस्टमेंट में मेरे को ज़्यादा कॉइन्स मिल जाएंगे। और कई लोगों को ऐसा लगता है कि जिस टाइप से उनकी मार्केटिंग होती है, लोग जिस टाइप से इन्फ्लुएंसर प्रमोट करते हैं कि इसमें आप पैसा डालोगे तो काफ़ी hundred x two hundred x return मिलेगा, तो उसके हिसाब से लोग डालते भी है। तो ये थोड़ा वैसा हो गया मीम कॉइन का सेक्टर। सबसे ज़्यादा रिस्की जो सेक्टर है वो मीम कॉइन्स का है, और सबसे अच्छा सेक्टर जो इन्वेस्टमेंट करने के लिए है वो Protocol Based Cryptocurrency के अंदर है। Protocol Based Cryptocurrency में फ्यूचर अच्छा होता है, रेवेन्यू भी ये प्रोटोकॉल अच्छा जनरेट करते हैं, फीस भी अच्छी जनरेट करते हैं, यूजर भी उनके पास ज़्यादा आते हैं, अडॉप्शन भी ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे चांसेस अच्छा होता है प्राइस ग्रोथ का, और थोड़ा रिस्क भी यहाँ पे कम होता है। और उसके बाद सेकेंड अगर आप बोलोगे रिस्क के हिसाब से तो यू नो ये आपका डेरिवेटिव वाला sector I think emerging sector है। यहाँ पे रिस्क थोड़ा तो ज़्यादा है, बट यहाँ पे रिवॉर्ड भी आपको ज़्यादा मिल सकता है। मेटावर्स वाला जो सेक्टर है ये भी एक इमर्जिंग सेक्टर है, यहाँ पे रिस्क थोड़ा ज़्यादा है, बट यहाँ पे भी रिवॉर्ड अच्छा मिल सकता है। Exchange Focused में तो बाइनेंस का B N B only option मेरे को सही लगता है, इसके अलावा I don't think कि कोई और एक्सचेंज में आपको इन्वेस्टमेंट करना भी चाहिए। और बाकी Gaming Based में भी रिस्क अभी हाल फिलहाल है, बट यहाँ पे भी आगे जाके पोटेंशियल अच्छा हो सकता है। DeFi Based थोड़ा सा ट्रिकी है, तो आपको अंडरस्टैंडिंग हो तभी आपको इस पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। Stablecoins में तो कोई इन्वेस्टमेंट करने का सीन बनता ही नहीं है। प्राइवेसी Focused अच्छी थीम है, और इस पर भी जो जेके के ऊपर कॉइन आने वाले, जीरो नॉलेज प्रूफ के ऊपर कॉइन आने वाले हैं, या फिर जो जेके रोलअप के ऊपर लेयर टू ब्लॉकचेन नेटवर्क्स आने वाले हैं, वो थोड़े अच्छे परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे स्टार्क नेट हो गया, मीना Protocol हो गया, आपका जेके सिंक हो गया, ये तीन एग्जाम्पल है। और प्राइवेसी Focused Cryptocurrency काफ़ी ओल्ड थीम हो चुकी है। मोनेरो जी के डैश पे इन्वेस्टमेंट करने से कोई मतलब नहीं है, लोगों का इंटरेस्ट नहीं है एक्चुअली। इन्वेस्टर इंटरेस्ट जो है ऑलमोस्ट डेड हो चुका है, तो इतना वहाँ पे पोटेंशियल मुझे लगता नहीं है। सो ये top ten different types of cryptocurrency और tokens आप देख सकते हो। इनके बारे में मैंने आपको बता दिया, मेरे थॉट्स आपको मैंने शेयर कर दिए। अभी आपका कॉल है, आपको किस टाइप से एक्ट करना है। आप इसको एजुकेशन के लिए यूज़ कर सकते हो इस वीडियो को, बाकी और डिटेल में रिसर्च कर सकते हो। आपको थीम पता चल गई, उसके हिसाब से आप क्लासीफाई करके कौन-कौन से cryptocurrency, कौन-कौन से tokens कौन से थीम में अच्छे आपको लग रहे हैं, उसके हिसाब से आप अपनी रिसर्च कर सकते हो, अपनी शीट बना सकते हो, उसके हिसाब से देख सकते हो कैसे आपको इन्वेस्टमेंट करना है नहीं करना, आपका कॉल है। This is not a financial advice. So आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक करना ताकि फ्यूचर में और भी वीडियोज़ का अपडेट मिलते रहे। Thank you.